बिल्कुल, देखिए अब बात हम कर रहे हैं किस तरीके से himachal pradesh की, तो टूरिज्म को लेकर के भी हमने बात किया, लेकिन दूसरी अगर किसी चीज का की बारी आती है, जिक्र होता है, तो वो है शिक्षा की, क्योंकि यहाँ पर बोर्डिंग स्कूल्स भी बहुत है, इनकी संख्या बहुत है। तो ऐसे में बोर्डिंग स्कूल के छात्रों को आपकी तरफ से क्या सहूलियत दी जा रही है, क्या सावधानियां बरती जा रही हैं ताकि उनकी जो शिक्षा है उस पर इसका बुरा असर ना पड़े?
बोर्डिंग स्कूल के बच्चे अपनी पढ़ाई जो है, जो ऑनलाइन पढ़ाई का जो प्रोसेस वो तो चल ही रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी अभी कुछ जगह बोर्डिंग स्कूल में हमने देखा कि संक्रमण बहुत तेजी से फैला।
जी जी। हम्म।
और इस वायरस में अब की बार जो चिंता का विषय हमारे लिए ये है कि पिछले साल नौजवानों में यानी कि यूथ और Students के बीच में वायरस का इम्पैक्ट बहुत कम था, संक्रमण बहुत कम था वहां पर।
जी।
लेकिन अब की बार बहुत, बहुत बड़ी संख्या में हॉस्टल में छोटे बच्चे जो वहां पर बोर्डिंग स्कूल में रहते थे वो भी संक्रमित हो गए, टीचर संक्रमित हो गए, नौजवान यूथ हमारा जो है वो कॉलेजेस वगैरह के जो है वो हॉस्टल में संक्रमित हुए।
हम्म।
ये हमारे लिए चिंता का विषय है। इसलिए अभी तो फिलहाल जो सारे के सारे बंद कर दिए हैं और अधिकांश बोर्डिंग स्कूल के बच्चे अपने अपने घर चले गए हैं, परिवार के साथ चले गए हैं। कुछ लोग कहीं अगर रहे होंगे तो हो सकता है, अदरवाइज सभी बोर्डिंग के स्कूल जो स्कूल के बच्चे चले गए हैं। हमने यही कहा है कि अगले आदेश तक वो आप अपने परिवार में रहें, घर में रहें, जहां भी हैं, और इस दौरान जो है वो इस संक्रमण से बचने के लिए जो भी उपाय हमने जो सरकार के स्तर पर जो कदम उठाए हैं उनका पालन करते हुए ऑनलाइन जो पढ़ाई कर सकते हैं आप, उसके लिए आप पढ़ाई आप करते रहे।
जी। बिल्कुल।